अच्छा भाई ये देखो btc की सिंपल सी अपडेट है। वैसे तो इसका मैंने सिग्नल आपके साथ ग्रुप में शेयर किया था तकरीबन नौ बजे के करीब। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जोन से एक अच्छा पंप हो चुका है। मेरे ख्याल से रिट्रेसमेंट मिली, आई थिंक मिल गई है। तो कुछ लड़कों ने इसको छोटे टाइम फ्रेम की रिट्रेसमेंट पे लिया होगा। ओवरऑल ऑलमोस्ट तीन परसेंट हमारे जोन से पंप हो चुका है इस वक्त। तो बात करते हैं कि जिसका नेक्स्ट मूव क्या है, शॉर्ट कहाँ से करना है, क्या भी लॉन्ग मजीद इसको देखा जा सकता है। तो देखो यहाँ पे इसने फॉलिंग वेजेस का ब्रेकआउट किया था और फॉलिंग वेजेस के देखो हमें रिट्रेसमेंट भी मिली और इसने हमारा टारगेट अचीव भी कर दिया फॉलिंग वेजेस का। लेकिन हमने टारगेट जो है मजीद हमने रखा था उनतालीस हजार पाँच सौ का। तो उनतालीस पाँच सौ पे टारगेट रखने का रीजन क्या था वो मैं आपको बता देता हूँ। देखो फॉलिंग वेजेस का ब्रेकआउट हुआ, फॉलिंग वेजेस का ब्रेकआउट होने के बाद अगर इसको हम चैनल के अंदर ट्रेड करें ना, वैसे तो आज की डेली क्लोजिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर एक मिनट में डेली टाइम फ्रेम पे चल के देखता हूँ तो चैनल के अंदर जो हमारा टारगेट आ रहा है भाई साहब उनतालीस हजार आठ सौ और <clears throat> उनतालीस पाँच सौ के आसपास। मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है जी विक लगेगी वो ऑन द स्पॉट देखा जाएगा। विक आपकी लग सकती है ये वाले रीजन तक, अल्हम्दुलिल्लाह इकतालीस हजार पाँच सौ तक विक हमारी लग सकती है। ये बहरहाल ऑन द स्पॉट देखा जाएगा जब मार्केट जोन के अंदर आएगी कि जी विक लगनी कहाँ पर एग्जैक्ट। तो अभी नई बाइंग तो उसमें बनती नहीं है। अगर इसमें मैं हार्मोनिक की बात करूँ ना तो हार्मोनिक जो इसमें आपका कंप्लीट होगा वो होगा उनतालीस हजार आठ सौ के आसपास। ये आपका जो बन रहा है बनेगा क्रैब पैटर्न, ये आपका बनेगा डीप क्रैब ये वाले रीजन के अंदर उनतालीस आठ सौ। और अभी जब जोन में आएगा, देखो डीप क्रैब तो आपका उनतालीस आठ सौ पे कंप्लीट हो रहा है, लेकिन जब जोन में आएगा ना हम इसको देखेंगे जी उनतालीस आठ सौ से लेना है, चालीस से शॉर्ट करना है, वो ऑन द स्पॉट देखा जाएगा उसको लॉन्ग या शॉर्ट करने के लिए। अब अगर इसमें नई एंट्री आपने लॉन्ग की डालनी है तो उसके लिए आपने वेट करना होगा डेली क्लोजिंग का। अगर भाई साहब आपकी डेली क्लोजिंग आज की क्लोज हो जाती है सैंतीस हजार नौ सौ के अबव क्लोज, तो दोबारा एक और आपको एंट्री मिलेगी लॉन्ग करने के लिए, जो कि लाजमी सी बात है थोड़ी सी रिस्क एंट्री होगी, लेकिन रिस्क लोगे तो पैसा बनेगा, सिंपल सी बात। टारगेट आपका होगा उनतालीस आठ सौ। देखो कुदरती टारगेट निकल के आ गया, छह परसेंट का मजीद आपको पंप मिल सकता है btc के अंदर।
तो सिंपल सी अपडेट है भाई bitcoin की। तो <clears throat> मजीद डेली क्लोजिंग पे मैं इसकी कंफर्मेशन आपको दूंगा कि जी इसको लॉन्ग कहाँ से करना है, शॉर्ट कहाँ से करना है। तो थोड़ा सा आप इसके लिए वेट करो, सही है। और बाकी अगर कोई अभी लॉन्ग में मौजूद है, मौजूद है सॉरी, तो वो एक अच्छे प्रॉफिट में इस वक्त होगा। तकरीबन तीन परसेंट मार्केट हमारे जोन से पंप है। तो अब अगर शॉर्ट करने के लिए देखें तो शॉर्ट इस वक्त बनता नहीं है भाई, शॉर्ट करना रिस्की होगा, शॉर्ट मत कर लेना। फिर भी शॉर्ट के लिए मैं डाइवर्जेंस वगैरह लगा के देखता हूँ, अगर कोई स्कैल्प निकाली जा सके तो कर लेंगे स्कैल्प। नहीं जी, प्रॉपर आपकी डाइवर्जेंस भी नहीं बन रही है। तो अड़तीस पाँच सौ से शॉर्ट की स्कैल्प देखी जाएगी, वो भी डेली क्लोजिंग देखने के बाद। फिलहाल इस वक्त आपकी शॉर्ट नहीं बन रही, और ये आपकी बन रही है एक extra sorry regular bearish divergence. तो या तो इसका कर्व होने का वेट करना होगा। अब देखो मार्केट आपकी आएगी अड़तीस हजार पाँच सौ, अड़तीस हजार छह सौ तक, और जब डाइवर्जेंस कर्व हो जाएगी ना, उसके बाद यह है कि आप यहाँ से एक शॉर्ट की स्कैल्प निकाल सकते हो। तो मजीद कोई सवाल है भाई किसी का btc के हवाले से? हाँ जी, एनालाइज समझ आ गया सबको?
इसको जरा मंथली पे देखना।
मंथली, मंथली भी क्या करोगे भाई?
जरा देख देखेगा तो। सही है सही है। कैंडल पास है।
अच्छा जी, अच्छा देखो मंथली पे भी कोई हार्मोनिक बन रहा है, तो उम्मीद है वो कंप्लीट नहीं हुआ होगा अभी। तो तैंतालीस हजार पाँच सौ के आसपास आपका मंथली पे भी हार्मोनिक कंप्लीट हो रहा है, जो कि है बैड पैटर्न। और अगर इसके मैं टारगेट की बात करूँ ना मंथली वाले हार्मोनिक की, छब्बीस हजार पाँच सौ, तो गिरेगी मार्केट, सरप्राइज देगी, अभी नहीं। इसका जो मैक्सिमम कार्ड जो चलेगा ना कार्ड, वो मैं आपको बता रहा हूँ कि इसका कार्ड कहाँ पे मजीद एक्सपायर होना है।
अड़तालीस हज़ार पाँच सौ, तिरपन हज़ार। ये मेरे ख्याल से इसकी बहुत होगी, बहुत इसके लिए। देन यहाँ पे इसका कार्ड एक्सपायर होगा, उसके बाद देखते हैं क्या होता है। दुआ करो कोई हेड एंड शोल्डर बन जाए, कुछ ऐसा साइन वगैरह मिले कि जी दोबारा एक डम देखने को मिले तो मजा आ जाए। अच्छा जी शिराज भाई क्या हो गया, क्या गलत बात है, अल्लाह खैर करे। अच्छा मछली की बात कर रहे हो। <laughs> वालेकुम अस्सलाम। अच्छा जी जी जिसने सलाम किया। तो भाई btc का एनालिसिस सबको समझ आ गया, उम्मीद है। बाकी इसकी जो भी नेक्स्ट अपडेट होगी ना वो मैं आपको उसमें देता हूँ, क्या कहते हैं, डेली क्लोजिंग देखने के बाद। दूसरा हमारा कॉइन था जो कि हमने कुछ स्पॉट में बाय किया हुआ था ऑक्शन, उसकी हम बात कर लेते हैं। तो 8.5 हमारा जोन था, 30-35% इस वक्त ये हमारे पास पंप है। तो बहरहाल काफी लोगों ने इसको बाय नहीं करा, तो आपके इसमें दोबारा एक बाइंग अपॉर्चुनिटी बन सकती है वीकली क्लोजिंग के बाद। अगर आपकी वीकली क्लोजिंग क्लोज हो जाती है इसके अबव क्लोज 11.6 के, तो आपका नेक्स्ट टारगेट होगा ऑप्शन में 14.5 और next target <coughs> sorry next target जो होगा भाई वो होगा अट्ठारह डॉलर तक। तो अट्ठारह डॉलर तक ये आपका ऑप्शन जा सकता है अगेन। तो इसके जो बाइंग बनेगी मैं अपडेट कर दूंगा, सही है। तो अगर किसी का कोई कॉइन का एनालिसिस है तो वो बता दे, उसको भी हम साथ साथ देख लेते हैं।
आईएनजे को भी देख लीजिएगा एक दफा।
सर आपका ईटीसी का ही है मेन तो।
ईटीसी को भी देख लेते हैं। अच्छा जी एक मिनट जरा कॉल है।
तो सबसे पहले देख लेते हैं एटीसी को। यार देखो एटीसी ने ब्रेकआउट दिया था, आई थिंक ये उन्नीस समथिंग पे इसको हमने बाय किया था, अट्ठारह समथिंग पे। इसका मैं जोन जरा एक बार कंफर्म करता हूँ ग्रुप में जाके। अच्छा विन भी था, बहरहाल देखते हैं ये कहीं इसका जोन होगा। तो सीन ये है कि भाई जी जी
नहीं, उस वक्त बाइंग की नहीं थी, आपने बोला था ब्रेकआउट के बाद मैं बताऊंगा। उन्नीस तीस था उस वक्त कुछ।
उन्नीस तीस। खैर तो सीन ये है कि देखें रिट्रेसमेंट तो इसकी हो चुकी है अठारह तीस के ऊपर, थोड़ा नीचे जाके इसने रिट्रेस करा है अगेन। तो सिग्नल ये स्टिल वैलिड है। अगर नई एंट्री लेनी है तो ये वाले ब्रेकआउट पे ले लेना, चार घंटे देख के, चार घंटे पे देख के ये ब्रेकआउट होगा इसका उन्नीस एक वाला, इसके बाद आप एंट्री ले सकते हो। बाकी इसमें आपके टारगेट एटलीस्ट इक्कीस छः तक तो वैलिड है। बाकी इसमें देखते हैं कि जी ये चैनल के अंदर कहाँ तक जा सकता है, क्योंकि एज अ बुल फ्लैग भी इसको हम ट्रेड कर सकते हैं, सही है। और साथ ही साथ कौन सा कॉइन बोला भाई, एफटीएम को देख लेते हैं।
इसका आप टारगेट कह रहे थे ना पच्चीस छब्बीस तक है।
वो तो फहीम भाई चैनल के अंदर है ना, देखें ब्रेकआउट होगा तो वो चैनल के अंदर इसको हम टारगेट करेंगे पच्चीस छब्बीस पे। शॉर्ट टर्म में टारगेट मैंने बता दिया कि ये बनता है।
ठीक।
एफटीएम को देख लेते हैं जी, एफटीएम का क्या सीन है। तो एफटीएम का सेम सीन है जी, यहाँ से इसको हमने शॉर्ट किया था इकतीस समथिंग से आखिरी बार, और ये लॉन्ग चार्ट से अपने बाउंस हुआ है, सही।
तो क्लोजिंग देख के भाई एफटीएम में बाइंग बन सकती है कुछ, डेली क्लोजिंग देख के ना। विक्स वगैरह आ रही है, इनको इग्नोर करके जीरो तीस नब्बे से आपकी बाइंग बन सकती है। और वैसे जो आपको ब्रेकआउट कंफर्मेशन मिलेगी ना, वो मिलेगी ये वाले ब्रेकआउट के बाद, मतलब ये जो विक आ रही है यहाँ से मार्केट रिजेक्ट हो सकती है बत्तीस से। तो बत्तीस वाला अगर ब्रेकआउट हो गया, नेक्स्ट टारगेट आपका जो होगा इसके अंदर वो मैं आपको बता बता देता हूँ। इजीली आपका टारगेट होगा जी छत्तीस अस्सी तक, यानी कि आपको ये सोलह परसेंट का पंप देगा इजीली। दूसरा कॉइन I N J है, इसको हम देखते हैं। अच्छा जी, कल इसका मैंने सिग्नल दिया था, सॉरी परसों रात को ग्रुप के अंदर। कहाँ गया जी I N J, ये रहा। पंद्रह पाँच से इसमें हमारी बाइंग थी, पंद्रह पाँच से, और क्लियर बताया था कि जी I N J सत्तर परसेंट का पंप दे सकता है। खैर तो ये देखो जी आपका जोन इसमें फिल हुआ है, नौ दस परसेंट मार्केट आपकी पंप है। तो यहाँ से एक छोटी सी इसमें रिजेक्शन हो सकती है अगर डेली के क्लोजिंग को देखा जाए, डेली को नहीं सॉरी लॉन्ग चार्ट को। सोलह नौ से इसकी रिजेक्शन बन सकती है। शॉर्ट टर्म वाले यहाँ से प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं। बाकी अगर ये आपका ब्रेकआउट कर देता है तो देखा जाए I think आपका इनवर्स हेड एंड शोल्डर बना रहा है। अब वो ब्रेकआउट करता रहेगा और आपको पता है पैटर्न के साथ पैटर्न इसका परफॉर्म होता रहेगा। ये आपका बन रहा है इनवर्स हेड एंड शोल्डर। अगर इसका ब्रेकआउट हो गया तो फिर ये आपके वक्तन बवक्तन तमाम टारगेट इजीली अचीव कर देगा। ये हमने डेली टाइम फ्रेम देख के इसको सिग्नल बनाया था। तो कुछ टाइम में पॉसिबिलिटी है ये आपको पच्चीस चौबीस पच्चीस तक नजर आ सकता है। बाकी इसमें एसएल थोड़ा खतरनाक है तो उसका ख्याल करना। लॉन्ग चार्ट के नीचे एसएल रख के होल्ड कर सकते हो आप। तो अगेन पंद्रह पाँच पंद्रह चार के आसपास मिलेगा, क्योंकि थोड़ी रिजेक्शन इसकी बनती हुई नजर आ रही है। अगर ब्रेकआउट नहीं होता है तो पंद्रह पाँच पंद्रह चार से इसकी अगेन हम बाइंग कुछ ना कुछ कर लेंगे दोबारा। सोल एंड नियर को देख लेते हैं जी। सोल सोलाना का क्या बना भाई, शॉर्ट का सिग्नल था इसमें हमारा।
अच्छा यहाँ से इसको हमने शॉर्ट किया था, वीक वाली सपोर्ट से बाउंस हो रहा है। तो sol का सीन ये है कि भाई मैक्सिमम ये उनसठ डॉलर तक जा सकता है, उसके बाद ये है कि ब्रेकआउट होगा तो आप इसको अपसाइड मजीद टारगेट कर सकते हो तकरीबन बासठ और अड़सठ डॉलर तक, वो ब्रेकआउट के बाद देखा जाएगा। और ब्रेकडाउन के बाद पचपन डॉलर से इसको हम दोबारा शॉर्ट कर सकते हैं, वो ब्रेकडाउन पे देखा जाएगा। तो sol में बहरहाल प्रॉपर ट्रेड हमें बनती हुई नजर नहीं आ रही। ये डबल लॉन्ग शर्ट से बाउंस हुआ है, यहाँ से एक लॉन्ग की स्कैल्प डाली जा सकती थी। अब अगर कोई लॉन्ग में एक पंगा लेना चाहे तो रिस्की ट्रेड मौजूद है, मैं इसमें इंटरेस्टेड नहीं हूँ, अगर कोई लेना चाहे तो वो ले सकता है। मज़ेदार ट्रेड नहीं है, छोड़ दो इसको शॉर्ट के लिए। डाइवर्जेंस चेक करते हैं, कोई डाइवर्जेंस है? एक है हिडन बियरिश डाइवर्जेंस, सही है जी। तो अट्ठावन से लेके पचपन चार तक स्कैल्प हो सकती है, बड़ी रिस्की। तो अगर करना चाहो खिजर साहब तो आप कर सकते हो। शॉर्ट पोजीशन का टूल कहाँ है? ये होगा आपका एस एल उनसठ छः के आसपास। जफर भाई btc की अपडेट दे दी है, तो बहरहाल btc तो दोबारा रिपीट नहीं होगा, recorded session है, यूट्यूब पे देख लेना आप, यूट्यूब पे अपलोड कर दूंगा मैं। अच्छा जी, नियर अगर ब्रेकआउट कर दे तो इसको डबल बॉटम ट्रेड किया जा सकता है। तकरीबन ये 1.85 तक मजीद जाएगा, then यहाँ से रिजेक्शन होनी है इसकी, शॉर्ट स्कैल्प होगी 1.85 से। अगर 1.85 ब्रेकआउट हो जाता है तो आप इसको डबल बॉटम ट्रेड कर दोगे और वक्ती तौर पर आप टारगेट कर सकते हो जी 2.13 को। तो ब्रेकआउट का वेट करो खिजर भाई इसका। <clears throat>
मेरे पे गैस को भी थोड़ा चेक कर लें, एंट्री ली है उसमें मैंने।
देख लेता हूँ।
उमैर भाई कप एंड हैंडल बना रहा है वीकली पे।
नहीं, हैंडल बनेगा तो देखा जाएगा, अभी नहीं बन रहा फिलहाल।
एक हार्मोनिक भी तो था जिसको आपने सिग्नल भी दिया था लॉन्ग का जिससे।
वो तो परफॉर्म हो गया था ना, ये जो पंप हुआ था बीच में भी।
हाँ।
ये जो पंप हुआ था ये बेसिकली इस हार्मोनिक की वजह से पंप हुआ था।
ड्रॉ करिएगा।
शार्क बनी थी इसके अंदर। और ये देखो, ये इसके टारगेट अचीव हो गए थे। यहाँ से इसको हमने काफी बार डिस्कस किया था सिग्नल के लिए चौदह बीस समथिंग से। और अगर इस जोन से हम बात करें, अस्सी परसेंट नब्बे परसेंट पंप हुआ है। बहरहाल मैंने इसको बाय नहीं किया था तो इसलिए मुझे इसका इतना याद भी नहीं बना, स्क्रीनशॉट में लाजमी दिखा देता। तो सीन ये है भाई, आपने लिया था इसको लॉन्ग?
मैं निकाल दूंगा। मेरी स्पॉट की आएंगे ना one point four zero point four one four से कब।
अभी तक होल्ड किया हुआ है।
हाँ मेरे तो अभी तक होल्ड है।
अच्छा जी, ब्रेकआउट के बाद डबल बॉटम इसको ट्रेड कर लेना, बाकी टारगेट होगा आपका अट्ठाईस समथिंग के आसपास। <clears throat> बल्कि ब्रेकआउट के बाद इसको मैं अगेन अपडेट दूंगा प्रॉपर, क्योंकि ये रिजेक्शन इसकी बनती हुई नजर आ रही है एक। तो डेली पे इसका मुझे याद दिला देना, इसको देख लेंगे। गैस यूएसडी।
ठीक है मैं आपको बता दूंगा।
अच्छा जी, गैस का जो मैंने सिग्नल दिया था ग्रुप के अंदर, उसका बाय क्या था? Buy zone seven point eighty four. Zone तो हमारा हिट हो गया है इसके अंदर। सेवन पॉइंट डबल एट इसमें हमारा बाय जोन था। और इसका जो हमने टारगेट रखा था ना, बिल्कुल एग्जैक्ट पॉइंट हमारा इसमें जोन फिल हो गया है।
तो भाई ये मजीद 8.5 तक जा सकता है। अगर 8.5 इसने ब्रेकआउट कर दिया, अगला टारगेट होगा आपका 9.5 और उसके बाद ये ब्रेकआउट करते रहेगा, टारगेट अचीव करते रहेगा आपके। तो ये आपके टोटल जो इसमें टारगेट है ना, अगर ये वाला रीजन ब्रेकआउट कर देता है नौ डॉलर वाला, तो चौदह डॉलर तक ये जा सकता है इजीली। शिट कॉइन है। अभी ओवरऑल जो आप इसमें प्रॉफिट में हो गए ना छः सात परसेंट के, बेहतरीन है, नोट बैड। के एन सी और वाई एफ आई, इन दो कॉइन्स को देख के हम क्लोज करते हैं। उम्मीद है सबके कॉइन के एनालाइज हो गए होंगे। कौन कोई रह गया है? आर एन डी आर ले गया। चलो ईशा, तुम्हें मैं ग्रुप में इसका एनालाइज करके दे दूंगा फिर।
क्योंकि इसका ना सीन बहुत अच्छा बनेगा, इसकी आने वाली है खबरें दो।
अबे खबर पे नहीं चल, तुम चला करो, हम तो एनालाइज पे चलते हैं अपने।
पार्टनरशिप होने वाली है, पैसा घुसेगा इसके अंदर बहुत।
पार्टनरशिप किससे हो रही है?
एक तो एप्पल से हो चुकी है इनकी, अब उससे हो रही है माइक्रोसॉफ्ट से।
अच्छा चलो फिर तो अभी इसको देखते हैं, काम की चीज लग रही है।
ये जो पंप हुआ था ना ये, उससे पहले इनकी पार्टनरशिप भी थी।
अच्छा जी, कैंसी ने ब्रेकडाउन किया हुआ है, मजीद ये छिहत्तर तक जा सकता है, जीरो पॉइंट सेवेंटी सिक्स। और इतना कोई खास इसमें मेरे ख्याल से सिग्नल बनता हुआ नजर नहीं आ रहा है। अलबत्ता यह है कि फॉलिंग में जिसके ब्रेकआउट पे इसको कुछ बाई किया जा सकता है, लेकिन चैनल के अंदर बेयर फ्लैग बनाया हुआ है। ब्रेकआउट के बाद अमजद, अमजद भाई इसका बताना, फिर इसको देखेंगे। अभी तो इतना कोई खास इसका सीन नहीं है। ब्रेकआउट होगा, ब्रेकआउट के बाद इसको कुछ बाय किया जा सकता है और उस वक्त देखा जाएगा कि ये बेयर फ्लैग का क्या करना है, वैलिड है या इनवैलिड है।
ये क्या रेट का कॉइन है? क्या है ये?
जफर भाई ब्रेकआउट के बाद इसको लेना आठ हजार सात सौ पचास के, और टारगेट जो होगा ना नौ हजार आठ सौ तक, तकरीबन नौ हजार आठ सौ पे हार्मोनिक भी कंप्लीट होगा। ब्रेकआउट के बाद देखते हैं इसको फिलहाल, और अगर ब्रेकडाउन हो जाए शॉर्ट कर देंगे।
फिलहाल तो इसमें यूशा कोई बाइंग बनती नहीं है,
हाँ मैंने भी देखा था चार्ट, कोई एरिया ही नहीं बन रहा है इसका।
मैं कभी भी बाय ना करूँ ऐसे कॉइन को। ये देखो तुम
ये देख रहे हो बॉटम से ये जो उठा था ना, ये पार्टनरशिप थी।
पार्टनरशिप को छोड़ो, ये देखो वीकली लोग चार्ट का रिट्रेस कर रहा है।
हाँ अभी तो वीकली राउच आकर रिस्पेक्शन दे रहा है, अभी बाइंग का नहीं है इसका चक्कर है बाकी।
जब आएगा जबकि जब देखेंगे अगर बाइंग करनी भी है ना, एटलीस्ट यहाँ पे 2.2, 2.25 के आसपास,
नाइस।
हाँ यहाँ मिलता है ना 2.1 के आसपास, फिर इसको देखा जा सकता है। तो चलिए जी, चलें जी, सबके एनालाइज हो गए होंगे।
मैं इस पर नजर रखूंगा, ठीक है।
फिलहाल हम सेशन को क्लोज करते हैं। तो, तो ये वीडियो मैं
अल्लाह हाफिज।
अल्लाह।
यूट्यूब पे अपलोड कर दूंगा, अगर किसी ने कुछ मिस कर दिया तो वहाँ देख लेना। कल मिलेंगे फिर, अल्लाह हाफिज़।